कि अदिलो बच्चों कईस हूँ आप लोग अच्छे वह गर आप अपना पढ़ाई बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे आप अपनी ही इस वीडियो में की कौन कौन सा स्थ चेप्टर अपने को पढ़ना है काक्षा दस के अंदर ठीक है तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहां पर स्क्रीन पर दीख रहा होगा यह हमाना NCIT का भूक है ठीक है तो हम देखते हैं कि कि चेप्टर वाइज क्या क्या पढ़ना है फिर अपन चेप्टर वन से स्टार्ट करें तो बिज्ञान को जैसे कि आप लोगों को पता हुआ कि इंग्लिस में साइंस बोलते हैं ठीक है अब मैं जैसे थोड़ा सापको बदाना चाहूंगा कई बच्चों को देंथ में तो चल मोस्टली तीन पार्ट होता है मैत को मैत के अपन बात नहीं कर रहे यहां पर गनीत की बात नहीं कर रहे अब जैसे विज्ञान को अगर अपन बाते तो तीन पार्ट में बात सकते हैं एक को होता है जैसे कि फिजिक्स बोलते हैं ठीक है जिसको हिंदी में बहुत तक ही बोल कि अ रसायन्स सास्त्र बोलते हैं ओर एक होता है बाैइलोजी थीक है जिसको हपन हिंदी में जी विग्यान बोलते हैं तो अभी जैसे दसमा और नमा के अंदर हम्य इन तीनों को Одन चाहत ही पढ़तो की रसायन्स शास्त्र जी बिग्यान को एक साथ ही पढ़ना इसको पर यहां पर हम लोग विज्ञान बोलते हैं ठीक है लेकिन जो दसमा का बूक है या फिर नॉमा का जो बूक रहा होगा अपनी बास उसके अंदर यह फिजिक्स का मतलब वॉतिकी का अलग से पाट और रसायन-शास्त का अलग से पाट होता है और जी विज्ञान का पढ़ा होगा आपने कुछ ऐसे करके मतलब मोशन एंड फोर्स उसके राद फिर ध्वनी पढ़ा होगा ठीक है ध्वनी पढ़ा होगा आपने उसमा पढ़ा तो यह सारे चीज़े जो बहुत तीकी गयंदर आता है ठीक है उसी तरीके से आपने एटम के बारे में मतलब परमान सास्त के अंदर पढ़ा जाता है ठीक है फिर उसी तरह से आपने मनुस्य बढ़ी के बारे में मतलब जो मानव शरीर के बारे में पढ़ा होगा पेर पौद्रे के बारे में पढ़ा होगा उसके आपने डिटेल स्टड़ी करा होगा तो अब और भी अपन डिटेल में पढ़ तो इसको भी अपन विज्ञान के अंदर ही साइंस के अंदर ही लेते हैं लेकिन अलग सब्जेक्ट चाहें लेकिन दसमा लेवल पर यह तीनों चीज़े जो है एक ही बुक के अंदर मिलेगा जो की अब आपको यही चीज़े मिला होगा लेकिन जैसे आप अब यह जो बिज्ञान है वह इस तरीके से बढ़ जाता है बाइलोजी जी बिज्ञान के अंदर केमेस्ट्री अलग सब्जेक्ट हो जाएगा आपको बाइलोजी एक अलग सब्जेक्ट होगा और फिजिक्स बहुत की अलग सब्जेक्ट में अलग बढ़ जाएगा लेकिन आपको एक साथी पढ़ना है तो मेरे ख्याल से अभी जो बच्चे नहीं जान रहे थे कि विज्ञान के अंदर यह सारी चीजे होती है और बहुत सारी चीजे होती है लेकिन जो आपको पढ़ना है वह इतना ही पढ़न तो हर एक चीज को नहीं पढ़ सकते हैं और आपको थोड़ा सा किलियर हुआ होगा कि मैं क्या बोलना चाहा हूँ अभी अपन इन तीनों को बाइलोजी फीजिक्स और केमेस्ट्री को एक ही किताब के अंदर जो की विज्ञान का कितार हो उसी के अंदर पढ़ेंगे ठीक है तो अभी देखते हैं अपन की मतलब कितने चेप्टर इसओं लेशन के अदर अपने को पढ़ना है तो पहला चेप्टर है वह पढ़ना है अपना रसायनिक अभिक्री आप समी कर दो बहुत ही सांधार है बहुत अच्छा चेप्टर बहुत मज़ा आता इसमें कभी- थीब तो पहला विग्या के बार ऐसका नाम ही आप देखता हूँगे रासारिक अभीक Rolling एवञ गया है तो हुखत नहीं हो भुए और यह दिख्कत नहीं होगा नहीं होगा क्यों ने से अक्याशनिक आपैर है इसको दिख्कत के पहले है जो है अभी अध्याए एक से ले-कर के मेरी ख्याल से पाँच कि पाँच तक जो है रसायन विज्ञान में हो और टिक और रसायन सास्ट के अंदर होगा के-क मेन यह लोड़ा हूं एक से लेकर के जो पाँन तक चुस्मिम्टर अंदर आपको रसायंस सास्त्र होगा ठीक है रसायंस सास्त्र है थोड़ा हिंदी में मुझे कमजोर पाएंग लेकिन कोई बात नहीं मैं चीजों को समझाद होंगा यह हिंदी और यह जो है मैं आपको समझना है जहीं चीजों को दम समझना है ऐसे गनीतम है व्यान में ज्यादा नहीं होता है यह था है वोगादा है उसको समझ लेता है इसके अंदर हमें पढ़ना है और काफी इंट्रेस्टिंग है जैसे आपने निम्बु खाया होगा तो खटा होता है तो किसकी बज़स होता है यह अमलिय होता है ठीक है जैसे आपने नमक देखा होगा तो चार होता है इस तरीके से लवन अब इसमें थोड़ा डिटेयल में पढ़ेंगे निम्बु सीरका उगरा के बारे में बेकिंग सोड के अंदर है और यह रसायन साथ के अंदर ही आता है चेप्टर थ्री धातू अधातू यह भी बहुत अच्छा चेप्टर है इसके अंदर जैसे आपने लोहा देखा होगा आपने कौपर देखा होगा आपने अल्मुनियम देखा होगा आपने सोना चांदी यह सारी चीज़े क चैप्टर था अध्याय तीन चैप्टर फोर अध्याय चार इसके अंदर हमें सब्धानी से पढ़ना होगा क्योंकि यह बहुत महतबुन चैप्टर है आज आगे लेटे हैँ तो आपको यहां पढ़ने को मिदेगा जैसे इन सारी चीज़े इसके अंदर पढ़ना चीज के नामा को नौर्ड के बारे में पढ़ेंगे। कारवन और उनके जो योगीख है उसके बारे में इसके अंदर पढ़ेंगे। बहुत ही अच्छा चार के अंदर आपको पढ़ने को मिलेगा। और ये भी रसायन सास्त के अंदर ही आता है और फिर चेप्टर पांच अध्याय पांच इसके अंदर आपको तत्बो एवं आवर्द बढ़गी करने हैं यह बहुत ही अच्छा चेप्टर बहुत इंपोर्टेंट चेप्टर है आगे पढ़ेंगे तो यह चप्टर भी आपको 11 और 12 में देखने को मिलेगा इसके अंतर हमें आवर्थ साड़नी के बारे पढ़ना है यह जो आधुनिक आवर्थ साड़नी है जो तत्व है उनको किस तरीके से सजाया गया है और इसको कैसे याद करते हैं इसमें क्या चीजह हैं इसके बारे में आपको पढ़ना है है। इससे बहुत अंपोर्टन चेप्टर है लोगों थोड़ा हार्ड भी लगता है लेकिन आपको कोई बात नहीं है तो अच्छे तरीके से पढ़ाओंगा आप ध्यान से पढ़ना तो वो सारी चीजियों हो जाएगा मतलब आपको मैंने बता दिया कि एक से लेकर के पांच अध्याई एक से लेकर के पांच तक कौन सा है अध्याई एक से लेकर के पांच तक आपको क्या बढ़ना है रसाइन सास्त ठीक है मतलब केमेस्ट्री इसको इंग्लीज में बोलते हैं हम लोग सीएची एम आई एसटी आगवाई चेमेस्ट्री नहीं बोलिए है केमेस्ट्री ठीक है तो यह था हमारा एक से ले करके पास तर फिर जैसे आप छठे चेप्टर में जाईएगा तो वहाँ पर आपको मिलेगा जैब प्राक्रम ठीक है और यह जो है बाइलोजी के अंदर आता है पहला चप्टर मैंने ज्यादा बाइलोजी पढ़ा नहीं है तो मुझे इसके बारे में ज्यादा पता नहीं है बट जब अपन पढ़ेंगे इसको ठीक है तो वहाँ पे डिस्कॉस करेंगे अब यह जैबी मतलब सजीव और अजीव निरजीव बस्तू के बारे में इसके अ कुंका पूछन कैसे होता है जो के से बढ़ते हैं कौन सा पढ़किया होता है किस तरहीं सो ह्नी सुर्ज को लेकर विए अपना को आ हम सुझे करके अब बोजन का vel मिलेगा चेप्टर नॉम्र 6 है यह इसको बोलते हैं पोन बाइलोजी comparing धिज बिग्यान के लिख्यान का पढ़एंद टाहसे हुआ का Candaceowych रिंट पासी कि अज़सी एप तो है ठीक है कि देखेंद चप्टर साथ देखें चप्टर शिक्स के अंदर आपको पढ़ना है तो इसके बारे आफ को जीव जनन का करते हैं इसके बारे में लोग डिसक्ष करेंगे जैव विकास किस तरीके से होता है इसको डिसक्ष करेंगे फिर चैप्टर दस अब यहां से चैप्टर छो से लेकर के देटर नौ तक हमने बाइलोजी पढ़ना है मतलब जी भी ज्ञान पढ़ना है और चेप्टर 10 से लेकर के चेप्टर 16 ठीक है अध्याय 10 से लेकर के अध्याय 16 तक हमें क्या पढ़ना है भौतिकी बहुत तिकी पढ़ना है ठीक है अध्या है दस से ले करके 16 तक मतलब इसको इंग्लिश में आपन फिजिक्स बोलते हैं ठीक है तो पहला जो अध्याय है भौतिकी के अंदर उसको हम लोग बोलते हैं बहुत इंट्रेस्टिंग है परकास का प्रवर्तन और यह बहुत इंट्रेस्टिंग चेप्टर है मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा ठीक है इसके अंदर हम लोग देखेंगे क तरीके से मीरर से मतलब सीशे काच से प्रकास का पड़ावर्दन होता है कि तरीके से पानी है उसके अंदर डंडा रखते हो तो ऊसमें कैसे क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे और और भी बहुत सारी चीजे बहुत इंट्रेस्टिंग चीजे इसमें डिस्कस करेंगे फिर जो अगला चेप्टर है बहुत थीकी के अंदर मानम नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार ठीक है इसके अंदर हम लोग आख के बारे में डिस्कस कर जैसे आपने इलेक्टिसीटी देखा होगा जैसे बल्ब जल रापका तो उसके अंदर बिदुत किस तरीके से परवाहित होती है किस तरीके से आपका क्रेंट कट गया लाइट आ गया और कैसे होता है इसके बारे हम लोग इसमें डिस्वास करेंगे ठीक है चेप्टर 13 करने के जुरुत नहीं मैं आपको समझा दूँगा बहुत अथ्य चरीके से और आप पढ़े लेंगे तो आप बोलेंगे हाँ मैंने कुछ सीखा यहां से तो अब जैसे बिदुत धारा के चुम्बक्य परवाव का क्या मतलब है जैसे कोई यह तार है अब इसके अंदर हम ल चैपडर 4 के अंदर हम लुके है उर्चा के स्रोथ जैसे बहुत अलग अलग स्रोथ और आकेशल कर और है यह चेर प्राकीवति तरीके से इसमें हम्ममारा पढ़िआवरन के पैसे नियुक्तर क्रिखन करेंगे इसके फॉल्य के इसके बारे में इसके पढ़ना हैं किसी तरिकल होता है या मोब किस तरी केसे सेर हो रहा है आपने खाना पिना कैसे करते हैं किस तरी के साइकल चलता है इस सब चीज़ के बारे में आहार सिरिन खला हो गड़ा के बारे मम लोग इसके अंदर डिसक्स करेंगे ठीक है चेप्टर नंबर 16 ये काफ इंपोर्टेंट चेप्टर है प्राकेटिक सं संसाधनों का संसोतित प्रबंधन जैसे कि बरसा हो रहा है तो आप उसको अलंबे समय तक उपयोग नहीं कर सकते हैं अगर आप उसका प्रबंधन सही धंग से नहीं करेंगे तो अब जैसे सोरज का कीरण आरा है तो आप उसको ठीक है आरा है तो आप ऊसको यूज कर सकते हैं जैसे इलेप्टिसिटी कड़ कर सकते हो कोईले जलाने की जरूत नहीं पड़ेगी पेट्रोलियम ये पेट्रॉल है तो आप बेना काम का बाकि나म चला रहे हो ठा है और आप गारी में सब्सक्राइब काफी लंगते समय तक हमारे आने वाले पीधी को भी बहुत करने का मौका मिले तो इन सबी चीजों को हम लोग डिसक्ष करेंगे इसके अंतर प्राकितिक संसाथनों का संसोसित प्रबंदन है फिक है पर यह जो है हमारा चेप्टर 16 था तो जैसा कि हमने डिसक् एक से लेकर के चेप्टर 16 तर और यह पूरा विज्ञान में आता है और मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से प्रसाइंस सास्त में भातिक सास्त में और जी विज्ञान में साइंस आपके पढ़ना करेंगे चेप्टर वान से या फिर आप बहुतिकी से प्रकासवे से हएं-बऔर ऐसा थे कर सकता हूं है तो अब चेप्टर चैप्टर प्राकरम राकरम से सब्सक्ता है तो आप tipi कर देना पहुतिकर में वह प्राकरम सो अबी के लिए Is lecture में लोग इतना ही रखते हैं और आगे आने वाले lecture में figuring प्रसानी करते लिए कोई दिक्कत आथा North आपको कि देखतें अब अतुछे दोस्तों के साथ इस वीडियो को सेर किजिए दिद्सक्राइग अब ही पतेucktर के यहопियोगे अपना सेक grappoli और अच्छे से एक्जाम दे अच्छे से एक्जाम को पास करता है तो आप अपने दोस्तों के साथ जरूरी इस वीडियो को सेयर कीजिए और हम लोग अगले लेक्चर से पढ़ाई स्टार्ट करेंगे तो आज के लिए इतना ही रखते हैं और तब तक के लिए धन्यवाद हैं कि बेल्माद है